दोस्तों आपके भी Facebook WhatsApp में 12 अगस्त 2017 को लेकर ऐसी मैसेज आए होंगे अभी कुछ दिनों से एक न्यूज इंटरनेट पे काफी वाइरल हो रही है जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि 12 अगस्त के रात रात नहीं दिन रहने वाली है बलकि 24 घंटे सूरज के उजाले के तरह आपको रौशनी दिखाई देनी वाला है क्या वाकई में ऐसा हो सकता है क्या वाकई में ऐसा होनी वाला है इस बात पर कितनी सच्चाई है और कितनी जूट आज मैं इसी क्यों पर बात करने वाला हूं नमस्कार दोस्तों मैं मुकेश कुमार आपका होस्ट और आप देख र पे अलग-अलग वेबसाइट की रिपोर्ट और न्यूस के मुताबिक ये दावा किया जा रहा है कि 12 अगस्त 2017 को रात के वक्त भी आसमान दिन के उजाली तरही दिखाई देने वाला है और एक वाइरल मेसेज में ये भी कही गई है कि ये नजारा 96 साल में पहली बार 12 अगस् होने वाला है जिस वजह से वह बहुत जादर रौसनी पैदा करेगा और हमारी दर्ती में उस रात भी उजाला बना रहेगा जैसे कि अकसर अपने फिल्मों में देखा होगा कुछ इसी तरह का नजारा ही 12 अगस्त 2017 के रात को होनी वाला है तो दोस्तों मैं लेकर चलता और ये पहला उलकापाद मेट्योर शावर नहीं होगा इसके रौसनी भी बाकी मेट्योर शावर जैसे ही रहने वाली है जिससे थोड़ी बहुत रौसनी दिखाए पड़ सकती है ये कोई नई बात नहीं है कि ये पहले बार होने वाला ये हर साल तीन अलग-अलग महने में ये मेट्योर शावर होता है एक जनुरी के महने में दूसरा अगस्त के महने में और तीसरा डिसंबर के महने में देखा जाता है इसकी जो स्पीड होगी वो 37 माइल यानी 69 किलोमेटर पर सकंड की होनी वाली है और आप 12 अगस्त की राज उसका अनन्द उठा सकते हैं नासान अगस्त की है अगस्त की अगस्त की अगस्त की अगस्त की वीडियो में आपने देखा कि किस तरह से मेट्योर सावर होने वाले हैं और वो कितनी रौसनी पैदा करने वाला है जोस्तों कुछ ऐसे ही या इससे थोड़ी ज़्यादा आपको इस साल अगस्त के महने में देखने को मिल सकती है लेकिन कैसा होगा वो नजारा जो वाकई में रात के वक्त भी दिन के उजाले जैसा दिखाई पड़े यह कब होगी नहीं पता और अगर ऐसा होता है तो आप उस मोमेंट को किस तरह से यादगार बनाने वाले हैं नीचे कमेंट में जरूर बताना आज के लिए इतना ही अगर आप को कोई सवाहल यह सुझावें तो नीचे कमेंट में जरूर लिखें वीडिय जी के डेर सारी बाते आपके साथ शेयर करता हूँ मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए गुद बाई